हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपकी एसएसटी की टीचर आदर्श शिक्षा निकेतन हाई स्कूल से। आज हम आपकी civics का लेसन नंबर टू कंप्लीट करेंगे। कल हमने आपका लेसन असमानता और भेदभाव इस टॉपिक तक कंप्लीट कर लिया था। आज हम उससे आगे पढ़ेंगे, ठीक है? भेदभाव का सामना करने पर अपनी आजीविका चलाने के लोग अलग अलग तरह के काम करते हैं, जैसे पढ़ाना, बर्तन बनाना, मछली पकड़ना, बढ़ईगिरी, खेती, बुनाई। यानी लोग बाग जो है अपने आजीविका चलाने के लिए बहुत तरह के काम करते हैं। कोई बर्तन बनाता है, कोई मछली पकड़ता है, कोई पढ़ाता है, कोई बढ़ईगिरी का काम, कोई खेती करता है, कोई बुनाई। लेकिन कुछ कामों को दूसरे के मुकाबले अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है, जैसे सफाई करना, कपड़े धोना, बाल काटना, कचरा उठाना जैसे कामों को समाज में कम महत्व माना जाता है। इसलिए जो लोग इन कामों को करते हैं उनको गंदा और अपवित्र माना जाता है। यह जाति व्यवस्था का एक बड़ा ही महत्वपूर्ण पहलू है। जाति व्यवस्था में लोगों के समूहों को एक तरह की सीढ़ी के रूप में रखा गया है, जिसमें एक जाति दूसरी जाति के ऊपर या नीचे थी। जिन्होंने अपने आप को इस सीढ़ी में सबसे ऊपर रखा, उन्होंने अपने को ऊंची जाति का और उत्कृष्ट कहा। जिन समूहों को इस सीढ़ी के तले में रखा गया उनको अछूत और अयोग्य कहा गया। जाति प्रथा के नियम एकदम निश्चित थे। इन अछूतों को दिए गए काम के अलावा और कोई काम करने की इज्जत इजाज़त नहीं थी। उदाहरण के लिए कुछ समूहों को सिर्फ कचरा उठाने और मरे हुए जानवरों के गाँव से हटाने की इजाज़त थी। उन्हें ऊंची जाति के लोगों के घरों में घुसने, गांव में कुएं से पानी लेने और यहाँ तक कि मंदिर में घुसने की इजाज़त भी नहीं थी। उनके बच्चे दूसरी जाति के बच्चों स्कूल नहीं स्कूल में नहीं बैठ सकते थे। इस तरह ऊंची जाति के लोगों को जो अधिकार हासिल था उससे उन्होंने तथाकथित अछूतों को वंचित रखा। यानी कि यहाँ बताया गया है कि जो समाज में कुछ इस तरह के पहलू बना दिए गए, जो नीची जाति के लोग थे तो वो जो काम करते थे उन कामों को गंदा और अपवित्र माना जाने लगा। और जो नीची जाति के लोगों के जो बच्चे थे उन बच्चों को जो है ना तो उनके साथ स्कूल में ऊंची जाति के बच्चों के साथ स्कूल में बैठने दिया गया, ना उनके साथ खेलने दिया गया। यानी कि इसका असमानता का है, भेदभाव का कारण है। अब यहाँ पे देखो, दलित वह शब्द है जो नीची कही जाने वाली जाति के लोग अपनी पहचान के रूप में इस्तेमाल करते हैं। वे इस शब्द को अछूत से ज़्यादा पसंद करते हैं। दलित का मतलब है जिन्हें दबाया गया, कुचला गया। दलित का क्या मतलब है? जिन्हें दबाया गया या कुचला गया। पहले उन्हें अछूत कहा जाता था, लेकिन जो दलित लोग हैं वो अछूत की बजाय दलित शब्द को ज़्यादा पसंद करते हैं। दलित के अनुसार यह शब्द दर्शाता है कैसे सामाजिक पूर्वाग्रहों और भेदभाव ने दलित लोगों को दबा कर रखा है। सरकार ऐसे लोगों को अनुसूचित जाति के वर्ग में रखती है। किसमें रखती है? अनुसूचित जाति के वर्ग में। आज जो है अनुसूचित जाति के वर्ग में जो लोग आते हैं उन्हें दलित लोगों को उसमें रखती है। जाति के आधार पर कक्षा में किसी बच्चे को दूसरे बच्चे से अलग बैठाना भेदभाव का एक रूप है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, देखो ये दो बच्चे बिल्कुल अलग बैठे हैं और ये सब एक साथ बैठे हैं, तो ये किसका रूप है? भेदभाव का एक रूप है। अब उसके बाद आते हैं हम अगले प्रश्न पर हमें देखेंगे कि कैसे भारत की एक मशहूर हस्ती को भेदभाव का सामना करना पड़ा। एक बार क्या होता है, यहाँ पे एक कहानी के रूप में दिया गया है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जो है जाति व्यवस्था पर आधारित भेदभाव के अपने अनुभव के बारे में लिखा है। यह अनुभव उनको 1901 में हुआ था जब वे केवल नौ वर्ष के थे। वे महाराष्ट्र में कोरेगांव में अपने भाइयों के साथ पिता से मिलने गए थे। तो वहाँ पर उन्होंने बड़ी देर तक इंतज़ार किया, लेकिन वहाँ पर ना तो उनका कोई वो उनके जो पिताजी थे, उनका कोई नौकर उनको लेने आया और ना ही उनके पिताजी आए। तो उनसे स्टेशन मास्टर ने पूछा कि आप यहाँ पर क्यों खड़े हुए हैं और टिकट मांगा तो उन्होंने टिकट दिखा दिया अपना। तो उन्होंने पूछा, आप यहाँ पर क्यों खड़े हुए हैं? तो उन्होंने बताया कि हमारे पिताजी हमें लेने आने वाले थे या उनका नौकर आने वाला था और हमें कोरो कोरेगांव जाना है। लेकिन हमारे पिताजी भी नहीं आए और उनका नौकर भी नहीं आया, हम दोनों जो है उनका इंतज़ार कर रहे हैं। तो नौ, जो स्टेशन मास्टर था, उसको लगा कि हम लोग ब्राह्मण हैं क्योंकि हमने अच्छे कपड़े पहने हुए थे और हमारी बोली भी अच्छी थी तो कोई भी नहीं कह सकता था कि हम अछूतों के बच्चे हैं। तो जब उन्हें लगा कि हम ब्राह्मण के बच्चे हैं तो मुश्किल में देखकर हमसे पूछा कि हम कौन हैं? तो बिना एक पल सोचे मेरे मुँह से निकल गया, जो ये भीमराव अंबेडकर हैं, वो बता रहे हैं कि मेरे मुँह से निकल गया कि हम जो है महार हैं। महार कौन होते हैं? महार बम्बई प्रांत में महार समुदाय को अछूत माना जाता था। तो वो जो स्टेशन मास्टर था, उनको एकदम से धक्का लगा और भौचक्के से रह गए और उनमें अजीब सा परिवर्तन आ गया और वो उनका जवाब सुनकर अपने कमरे में चले गए। तो जब भीमराव अंबेडकर अपने भाई के साथ, भैयों के साथ वहीं पर खड़े रहे, पंद्रह बीस मिनट बीत गए, सूरज बिल्कुल छिप गया और उनके पिताजी भी लेने नहीं आए और ना ही स्टे, ना ही उनका नौकर आया, स्टेशन मास्टर भी छोड़कर चला गया। तो उसके आधे घंटे बाद स्टेशन मास्टर आता है, लौटकर उनसे पूछता है कि हम अब क्या करने की सोच रहे हैं? तो हमने कहा, अगर हमें किराए पे कोई गाड़ी मिल जाएगी, बैलगाड़ी तो हम कोरेगांव जा सकते हैं, क्योंकि कोरेगांव ज़्यादा दूर नहीं है। तो मैंने स्टेशन मास्टर को बता दिया था कि हम महार हैं, इसलिए कोई भी गाड़ी वाला, जो गाड़ी वान था, वो हमें ले जाना पसंद नहीं कर रहा था, यानी कि हम अछूत वर्ग के थे, इसलिए कोई भी हमें अपनी गाड़ी में नहीं बिठाना चाह रहा था। तो हमने कहा कि हम दुगना किराया देंगे, लेकिन फिर भी कोई तैयार नहीं हुआ। फिर हमें एहसास हुआ कि बात पैसे से नहीं बन सकती। स्टेशन मास्टर जो हमारे लिए गाड़ी वानों से मोल तोल कर रहे थे, चुपचाप खड़े हो गए। समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें। अब आप ये कल्पना कीजिए कि वहाँ पे उनको कितनी दिक्कत हुई होगी। गाड़ी वाला गाड़ी में उन्हें नहीं ले जाना चाह रहा था। कल्पना करके देखिए कि कितना मुश्किल होगा अगर लोगों को एक जगह दूसरी जगह जाने न दिया जाए। ये कितना अपमानजनक दुखदाई होगा।
गाड़ी वालों ने गाड़ी में नहीं बिठा रहा था। स्टेशन मास्टर जो था वो भी उनसे घृणा करने लगा था। और बच्चे डबल पैसे दे रहे थे कि हम तुम्हें दुगना पैसा देंगे, लेकिन फिर भी वो तैयार नहीं हुआ। इस कहानी के बिल्कुल साफ़ है कि जाति पर आधारित भेदभाव न केवल दलितों को कई गतिविधियों से वंचित रखता है, बल्कि वह उन्हें आदर और सम्मान भी नहीं मिलने देता जो दूसरों को मिलता है। अब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में यहाँ पे दिया गया है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान के पिता एवं दलितों के सबसे बड़े नेता के रूप में जाना जाता है, क्योंकि उन्होंने दलित समुदाय के लिए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो थे, उन्होंने दलित समुदाय के लिए उनके अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी थी। उनकी महार जाति में जन्म हुआ था, जो अछूत मानी जाती है। उनका जन्म किसमें हुआ था? महार जाति में। महार लोग गरीब होते थे, उनके पास ज़मीन नहीं थी और उनके बच्चों को भी वही काम करना पड़ता था जो वे खुद करते थे और उन्हें गाँव के बाहर रहना पड़ता था और गाँव के अंदर आने की इजाज़त नहीं थी। अंबेडकर जो थे वो अपनी जाति के महार जाति के यानी कि पहले व्यक्ति थे जिन्होंने अपनी कॉलेज पढ़ाई पूरी की और वकील बनने के लिए इंग्लैंड गए और उन्होंने दलितों को अपने बच्चों को, उन्होंने दलितों को अपने बच्चों को स्कूल कॉलेज भेजने के लिए प्रोत्साहित किया। दलितों से अलग अलग तरह की सरकारी नौकरी करने को कहा ताकि वे जाति व्यवस्था से बाहर निकल पाएँ। दलितों के मंदिर में प्रवेश के लिए जो कई प्रयास किए जा रहे थे, उनका अंबेडकर ने नेतृत्व किया। उन्हें ऐसे धर्म की तलाश थी जो सबको सम्मान निगाहों से देखे। जीवन में आगे चलकर उन्होंने धर्म परिवर्तन करके बौद्ध धर्म का अपनाया। उनका मानना था कि दलितों को जाति प्रथा के खिलाफ अवश्य लड़ना चाहिए और ऐसा समाज बनाने की तरफ़ काम करना चाहिए जिससे सबकी इज़्ज़त हो, न कि कुछ लोगों की। यानी उन्होंने दलितों के लिए बहुत, दलित समुदाय के लिए बहुत लड़ाई लड़ी थी और वो अकेले थे जो जो कि पढ़ने के लिए, अपनी जाति के पहले व्यक्ति थे जो पढ़ने के लिए कहाँ गए थे? इंग्लैंड गए थे वकील और वहाँ पर वकील बने थे। ठीक है, अब इसके बाद देखते हैं समानता के लिए संघर्ष। ब्रिटिश शासन से आज़ादी पाने के लिए जो संघर्ष किया गया था उसमें समानता के व्यवहार के लिए किया गया संघर्ष भी शामिल था। दलितों, औरतों, जनजातियों, लोगों और किसानों ने अपने जीवन में जिस गैर बराबरी का अनुभव किया उसके खिलाफ उन्होंने लड़ाई लड़ी। जैसा कि पहले भी बात हुई है, बहुत सारे दलितों ने संगठित होकर मंदिर में प्रवेश पाने के लिए संघर्ष किया। महिलाओं ने मांग की कि जैसे पुरुषों के पास शिक्षा का अधिकार है, वैसे उन्हें भी अधिकार मिले। जब 1947 में भारत आज़ाद हुआ था और एक राष्ट्र बना तो हमारे नेताओं ने समाज में व्याप्त कई तरह की असमानता पर विचार किया। संविधान को लिखने वाले लोग भी इस बात से अवगत थे कि हमारे समाज में कैसे भेदभाव किया जाता है और लोगों ने उसके खिलाफ संघर्ष किया है। कई नेता इन लड़ाइयों के हिस्सा थे, जैसे डॉक्टर अंबेडकर। इसलिए नेताओं ने संविधान में ऐसी दृष्टि और लक्ष्य रखा जिससे भारत में सभी लोगों को बराबर माना जाए। समानता को एक अहम मूल्य की तरह माना गया है, जो हम सभी को एक भारतीय के रूप में जोड़ते प्रत्येक व्यक्ति को समान अधिकार और समान अवसर प्राप्त है। अस्पृश्यता यानी छुआछूत को अपराध की तरह देखा जाता है और इसे कानूनी रूप से खत्म कर दिया गया है। लोग अपनी पसंद का काम चुनने के लिए बिल्कुल आज़ाद है। नौकरी सभी लोगों के लिए खुली है। इस सबके अलावा संविधान ने सरकार संविधान ने सरकार पर यह विशेष ज़िम्मेदारी डाली थी कि वह गरीबों और मुख्यधारा से अलग थलग पड़ गए समुदाय को इस समानता के अधिकार के फ़ायदे दिलवाने के लिए विशेष कदम उठाए। यानी कि हमारे संविधान में भी जो है अस्पृश्यता यानी छुआछूत को अपराध की तरह माना जाता है और उसे कानूनी रूप से ख़त्म कर दिया गया है। और सबको आज़ादी दी गई है कि वो अपनी पसंद से अपना जो है काम चुन सकते हैं, अपनी पसंद से नौकरी कर सकते हैं या कोई भी काम कर सकते हैं। संविधान के लेखकों ने यह भी कहा है कि विविधता की इज़्ज़त करना, उसे मूल्यवान मानना, समानता सुनिश्चित करने में बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है। उन्होंने यह महसूस किया कि लोगों को अपने धर्म का पालन करने, अपनी भाषा बोलने, अपने त्यौहार मनाने, अपने आप को खुले रूप से व्यक्त करने की आज़ादी होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि कोई एक भाषा, धर्म या त्यौहार सबके लिए अनिवार्य नहीं बनना चाहिए। उन्होंने ज़ोर दिया कि सरकार सभी धर्मों को बराबर मानेगी, इसलिए भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। भारत कैसा देश है? धर्मनिरपेक्ष, जहाँ लोग बिना भेदभाव के अपने धर्म का पालन करते हैं। इसे हमारी एकता के महत्वपूर्ण कारक के रूप में देखा जाता है कि हम इकट्ठे रहते हैं और एक दूसरे की इज़्ज़त करते हैं। हालाँकि हमारे संविधान में इन विचारों पर ज़ोर दिया गया है, पर पाठ इसी बात को उठाता है कि असमानता आज भी मौजूद है। समानता वह मूल्य है जिसके लिए हमें निरंतर संघर्ष करते रहना होगा। भारतीयों के लिए समानता का मूल्य वास्तविक जीवन का हिस्सा बने, सच्चाई बने। इसके लिए लोगों के संघर्ष, उनके आंदोलन और सरकार द्वारा उठाए जाने वाले कदम बहुत ज़रूरी हैं। अब ये जो आपको यहाँ पे पेपर दिख रहा है, इसमें लिखा गया है संविधान का पहला पृष्ठ है, इसमें लिखा गया है स्पष्ट रूप से कि सभी भारतीयों को समान प्रतिष्ठा और समान अवसर प्राप्त हैं। और ये जो दिखाया गया है यहाँ पे संविधान लिखने वाली समिति के कुछ सदस्य दिखाए गए हैं। ठीक है, हमारा लेसन कंप्लीट हो चुका है। अब आप इस लेसन को दोबारा से पढ़िए और इसके क्वेश्चन आंसर अपनी कॉपी में कर लीजिए।